तो आज हम है हलड़वानी में और हलड़वानी में हम आपको एक ऐसे फूड जंक्शन में लेकर के चल रहा है जिनके बरगर और खास करके उनके जो अपने चौमेंट और मोमोज होते हैं वो बहुत खास होते हैं, बहुत शांदार तरीके से वो बनाते हैं खास करके बर्गर्स को अपने बहुत शांदार तरीके से बनाते हैं नूडल्स उनके बहुत प्यारे रहते हैं बहुत छोटा सा फूड वायन है लेकिन जो क्वालिटी है वो बहुत ही मस्त है तो चलिए शुरू करते हैं हम आज के इस व्लॉग को बने रही है हमारे साथ इस व्लॉग में और अगर अभी तक आपने चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से वो भी कर डालिए तो हम हैं इस समय नेनीताल रोड में और नेनीताल रोड में सौरब होटल के ठीक सामने ये वासुकी फास्ट फूड मॉबाइल वैन है जिस पर आज हम आए हैं और अंकल के यहां पर जो मोमोज हैं चाउमिन हैं और बर्काइब अगर यह तीनों चीज़े बड़ी लाजवाब हैं बहुत शंदर बनाते हैं अंकल हलांकि मेन्यू में बहुत कुछ और भी आइटम है लेकिन जो हमने ट्राइ किया उस आइटम को ट्राइ करने के बाद में हम आपको बता सकते हैं कि यह तीनों चीज़े लाजवाब है तो एक बहुत अच्छा सप्राइज भी यहाँ पर को है कि बहुत इजीली लोकेटबल हैं यह अंकल और साथ ही साथ अंकल का एक नैनी ताल का कनेक्शन भी हमें निकाल ही लिया है तो आम तोर पर जैसे बाकी की फास्फूड वैंज होती है थोड़ी सी अंध हाईजिनिक होती है लेकर अंकल बहुत ही साफ सुतरे तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं यह फास्फूड वैं को रन करते हैं और हमने भी जब पहली बार देखा तो लगा हमें कि बहुत श आपका भी रिलेशन हमेरे को निकल के आ गया है आपकी जो बर्ट प्लेस हो नैनी ताल है और बहुत अच्छे आपने नूडल्स हमें यहाँ पर को खिला है और साथ में बर्गर्स भी अब हम टेक करा करके लिए जा रहे हैं तो जब भी हल्वानी पर यहाँ पर को कभी भी यहाँ पर को बहुत अच्छा यहाँ पर को यह वासू की फास्ट फूड कॉर्णर है तो यहाँ पर आकर कि आपको बर्गर सैंड्विक चाव में फ्राइड राइस स्प्रिंगोल मॉमोज होकर सब मिल जाते हैं तो अपनने तो टेस्ट को एंजॉय किया है आप भी यहाँ पर आकर के एक बार टेस्ट को जोग एंजॉय करना है तो यह बर्गर्स को बिक किया जा रहा है तो एक स्पेशल चीजे वह नहीं का कि मैं तलता नहीं हूं यह आप देख सकते है तो चलिए इस वीडियो करते हैं यहीं पर एंड आइप आपका हमारे वीडियो पसंद आया ह होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो एक बार वासुकी फास्ट फूड स्टॉल पर जाना मत भूलिएगा चैनल को लाइक शूर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जादा से यादा लोगों को शेयर करिए और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बबाई टेक केर अपना खूप सारा ख्याल लगेगा